सेवा जोहार साथियों, लेकर आया हूँ आपके लिए गोंड समुदाय के रीति रिवाज, परंपरा और इतिहास से जुड़ी जानकारियाँ जो हमें हमारी परंपरा, सभ्यता और समुदाय को समझने में सहायता करेगी। इसके अलावा हमें पता चलेगा कि हम अपनी भाषा, संस्कृति, रीति रिवाजों को कितना जानते हैं और कितना कुछ जानना बाकी है। तो चलिए साथियों, वीडियो शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला प्रश्न है, गोंड समुदाय में परंपरागत पाठशाला या अध्ययन केंद्र को क्या कहते हैं? इसका जवाब है गोटुल। गोंड समुदाय में परंपरागत अध्ययन केंद्र को गोटुल कहा जाता है। मेरा दूसरा प्रश्न है, गोंड समुदाय जिस धर्म को मानता है उस धर्म को क्या कहा जाता है? जिसका उत्तर है कोयापुनेम। गोंड समुदाय जिस धर्म को मानता है उसे कोयापुनेम कहा जाता है। तीसरा प्रश्न है, गोंड समुदाय में जो भाषा बोली जाती है उस भाषा का गोंडी नाम क्या है? जिसका उत्तर है पाना पारसी या कोयतोरिंग। गोंड समुदाय जिस भाषा को बोलता है उसे पाना पारसी या कोयतोरिंग कहा जाता है। हमारा चौथा प्रश्न है, गोंड समुदाय में विवाह को क्या कहते हैं? जिसका उत्तर है गोंड समुदाय में विवाह को मड़मिंग कहते हैं। पांचवा प्रश्न है, सगाई को गोंडी भाषा में क्या कहते हैं? जिसका उत्तर है गोंडी भाषा में सगाई को पाड़िंग कहते हैं। छठवां प्रश्न है, गोंड समुदाय के सर्वोच्च शक्ति का नाम क्या है? जिसका उत्तर है गोंड समुदाय में सर्वोच्च शक्ति को फड़ापेन कहा जाता है। मेरा अगला प्रश्न है, गोंड समुदाय में विवाह के समय किस प्रतीक के फेरे लेते हैं? जिसका उत्तर है गोंड समुदाय में विवाह के समय जिस प्रतीक के फेरे लेते हैं उसे मुंडा कहा जाता है। मेरा अगला प्रश्न है, गोंड सदस्य अपने सामाजिक सदस्यों का सम्मान या स्वागत किस संबोधन से करते हैं? जिसका उत्तर है सेवा जोहार। गोंड सदस्य अपने सामाजिक सदस्यों का सम्मान या स्वागत सेवा जोहार करके करते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, गोंडी भाषा में पूजा को क्या कहते हैं? जिसका उत्तर है गोंडी भाषा में पूजा को गोंगो कहते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, गोंड समुदाय की महिलाओं का मुख्य पहनावा क्या है? सोचिए इसका उत्तर क्या होना चाहिए।
साथियों, इसका उत्तर है झेला दिकड़ी। गोंड समुदाय की महिलाओं का मुख्य पहनावा झेला दिकड़ी है। साथियों, हम गोंड लोगों के जीवन में जितना महत्व हमारी भाषा का है, उतना ही महत्व हमारी सभ्यता, संस्कृति, रीति रिवाज और परंपराओं का है। आज के वीडियो में आपने जितने भी प्रश्नों के उत्तर जाने वो सब गोंडी भाषा में हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको समझ ना आए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। साथियों, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को ऐसे ही गोंडी भाषा और गोंडी संस्कृति, रीति रिवाज और परंपराओं से जुड़ी जानकारियाँ पाने के लिए। और वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, कमेंट करके अपने सुझाव मुझे दीजिए ताकि आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो बनाकर मैं ला सकूं। मैं विशेष धन्यवाद देना चाहूँगा पीएस मंडावी जी का, जिनके मार्गदर्शन से मैंने यह वीडियो बनाया और इस वीडियो के आने वाले पार्ट बनाऊंगा। साथ ही मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहूँगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, वीडियोस को लाइक करने के लिए और शेयर करने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सेवा जोहार।